सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों, हिंदी लैंग्वेज में पाठ पर्यायवाची शब्द से मैं पुनरावृत्ति कराने जा रही हूँ, जो इस प्रकार है। पहला कार्य, बच्चों चित्र देखकर सही शब्द पर सही का चिन्ह लगाइए। बच्चों, पहले चित्र के अनुसार सही शब्द गृह होगा, इसलिए गृह पर सही का निशान लगाइए। दूसरे चित्र के अनुसार सही शब्द पुष्प होगा, इसलिए पुष्प शब्द पर सही का निशान लगाइए। तीसरे चित्र के अनुसार सही शब्द सूर्य होगा, इसलिए सूर्य शब्द पर सही का निशान लगाइए। दूसरा कार्य, समान अर्थ वाला एक एक शब्द लिखिए। दिन दिन का समानार्थी शब्द दिवस, पेड़ का समानार्थी शब्द वृक्ष, रात का समानार्थी शब्द रात्रि, प्रातः प्रातः का समानार्थी शब्द सवेरा, सरोवर सरोवर का समानार्थी शब्द तालाब, झंडा झंडा का समानार्थी शब्द ध्वज, नाव नाव का समानार्थी शब्द नौका, पत्र पत्र का समानार्थी शब्द पत्ता, दोस्त दोस्त का समानार्थी शब्द मित्र, किनारा किनारा का समानार्थी शब्द तट। तीसरा कार्य, समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाइए। बच्चों, एक से छः तक कुछ शब्द दिए गए हैं, उसके ठीक बगल में क से च तक भी कुछ शब्द दिए गए हैं। समानार्थी शब्द मिलान करके बॉक्स में लिखिए। पहला पहला शब्द है बारिश। बारिश का समानार्थी शब्द च वर्षा होगा। दूसरा, सांप। सांप का समानार्थी शब्द घ सर्प होगा। तीसरा, पेड़। पेड़ का समानार्थी शब्द अंग वृक्ष होगा। चौथा, दिन। दिन का समानार्थी शब्द ख दिवस होगा। पांचवा, बादल। बादल का समानार्थी शब्द ग मेघ होगा। छठा, फूल। फूल का समानार्थी शब्द क पुष्प होगा। बच्चों, मिलान करे का उत्तर इस प्रकार लिखें। पहला का च, दूसरा का घ, तीसरा का अंग, चौथा का ख, पांचवा का ग और छठा का क उत्तर होगा। बच्चों, पाठ पर्यायवाची शब्द से पुनरावृत्ति समाप्त हुआ। धन्यवाद।